आज हम जानेंगे नरक में कोई बहाना काम नहीं आता, जैसी करनी वैसी भरनी के आधार पर नरक का कानून सब पर लागू होता है। जहां व्यक्ति अपने पूर्व जन्मों का अशुभ फल भोगता है उस स्थान को नरक कहते हैं। वे व्यक्ति नरक के मेहमान बनते हैं जो क्रूर, हिंसक, दुष्ट, पाप से न डरने वाले लोग होते हैं। ऐसे लोग बड़े ही आत्मविश्वास के साथ घोर पाप कर्म करते हैं और उसकी सजा के रूप में नरक यातना भोगते हैं। हंसकर मजे लेकर किए जाने वाले कर्म रोकर दुख भोग कर भोगे जाते हैं। इसलिए जो अति आत्मविश्वासी लोग अपने परिवार का गुजारा क्रूर कर्म करके करते हैं उसका फल नरक रूप में अकेले भुगतते हैं। परिवार का कोई भी सदस्य इस फल को भोगने में सहयोग नहीं करता। खुद करो खुद भोगो के आधार पर कर्म सिद्धांत काम करता है। वहाँ पर ये नियम नहीं चलते कि परिवार के भरण पोषण के लिए क्रूर कर्म करने पड़े, मैं मजबूर था, सबका पेट भरने के लिए क्रूर कर्म कर रहा हूँ। किसी भी मजबूरी या अवस्था में किए गए पाप कर्मों का फल आखिर भुगतना व्यक्ति को ही है। जितना ज़्यादा क्रूर कर्म उतनी ही कठोर दंड देने वाली नरक में समय बिताना होगा। इसलिए जब भी पाप कर्म करे थोड़ी देर रुके और सोचे, ये कर्म मुझे कहाँ लेकर जाएंगे, इन कर्मों का फल मुझे किस रूप में मिलेगा, मुझे अकेले फल भोगना होगा, इसलिए ऐसा कोई भी काम नहीं करूँगा जिससे मुझे निम्न योनि में जाना पड़े। इस तरह अपने एक एक कर्म, एक एक आचरण पर ध्यान रखे और फल के बारे में सचेत रहे। निश्चित रहे कर्म का फल मिलकर ही रहता है। संदेह में न रहे कि मिलेगा या नहीं, कर्म फल होता भी है या नहीं। जब संदेह में रहते हैं तब न चाहते हुए भी कई कर्म ऐसे कर लेते हैं जो नहीं करने चाहिए। तो हजार प्रतिशत निश्चिंत रहे, कर्म होता है और कर्म फल भी मिलता है। इसलिए किसी भी तरह का भ्रम न पाले जीवन में। संयमित जीवन, अपनी इंद्रियों और मन का संयम, विचारों का संयम, अनावश्यक क्रियाओं का संयम जो भी करता है वो निश्चित रह सकता है कि वो नरक के दुख से बहुत दूर जा चुका है और कुछ मिले या न मिले नरक उसके लिए नहीं बना है। वैसे भी नरक उन्हीं लोगों के लिए है जो खुद की खोज खबर रखे बिना संसार के कीचड़ में फंसे हुए हैं, गुड़ में मक्खी की तरह। जिन्हें अपने आप को देखने में रस आ गया वे नरक से बहुत दूर निकल चुके हैं। ना वे नरक के लिए बने हैं और ना ही नरक उनके लिए। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।